Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 26th of June 2024. तो गाइस आज है तारीख 26 जून 2024 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इस लेक्चर में हम Indian Express के साथ साथ बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज को भी कवर करेंगे। जो भी रेलिवेंट टॉपिक्स होंगे उनको बिल्कुल सटीक तरीके से कवर करने की कोशिश रहेगी। और मेक श्योर कीजिएगा वीडियो के लास्ट में जो आपको टेस्ट मिलेगा उसको अटेम्प्ट करने की। लास्ट में आपको एक प्रैक्टिस क्वेश्चन का टेस्ट मिलेगा। अगर आप पूरे लेक्चर को अच्छे से सुनते हैं, कंसंट्रेशन के साथ में सुनते हैं, लास्ट में उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे दोस्तों तो उससे बहुत सारे फायदे होंगे। आपका मेमोरी पावर बढ़ेगा, प्लस डेली बेसिस पर आप क्वेश्चंस लगा रहे होंगे। एग्जामिनेशन में जब आप जाकर बैठेंगे तो आपको लगेगा यार ये काम तो मैं डेली कर रहा हूँ, Daily Current Affairs के क्वेश्चंस लगा रहा हूँ, ठीक है। और प्रीलिम्स की तैयारी आपकी यहाँ पर शुरू से ही आपको देखने को मिल जाएगी, आप डेली कर रहे होंगे। अब ये वीडियोस मैंने वापस से डिवाइड क्यों करे हैं वो The Hindu के वाले लेक्चर में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी कल आपको पता होगा चैनल पर कुछ समस्या हो रही है। जो वीडियोज़ हैं दोस्तों वो यहाँ पर रिकॉर्ड करने के बाद में जब अपलोड हो रहे हैं तो थोड़े कट कर अपलोड हो रहे हैं, यानी वीडियो का जो एंड है वो काफ़ी ख़राब सा हो रहा है, अपने आप ऑटोमेटिकली कट जा रहा है। तो उसका कोई सोल्यूशन निकालने के लिए काम चल रहा है। तब तक के लिए यहाँ पर वीडियो सेपरेटेड बेसिस पर रहेंगे। आप इन लेक्चर को देखिए जैसा आप पहले देख रहे थे, मॉर्निंग में पाँच बजे वाला ये वीडियो आपका आ जाएगा, बाकी आठ से नौ के बीच में आपका The Hindu का वीडियो आ जाएगा, ठीक है। तो उसको आराम से रेफर कीजिए जैसे पहले चल रहा था, तो उसमें कोई तकलीफ वाली बात है नहीं। बाकी इसके बारे में और जानकारी आगे मैं आपको The Hindu वाले वीडियो में दे दूंगा जो थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो उसके लिए फटाफट टेलीग्राम पर जाइएगा, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल के साथ में। आपने थंबनेल पर भी देखा होगा, यहाँ पे बात हो रही है रसल्स वाइपर के बारे में। एक पर्टिकुलर स्नेक है जो बहुत ही ज़्यादा चर्चाओं में आया है और एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब ये रसल वाइपर चर्चाओं में क्यों है, आइए ज़रा इसके बारे में जानते हैं। खबर क्या है, यानी ये न्यूज़ क्या चल रही है, तो ये न्यूज़ आपको इतने लाइनों में दिखेगी। बोला यह जा रहा है कि बांग्लादेश से दोस्तों खबर आ रही है कि जितने भी हेल्थ सेंटर्स हैं और जो हॉस्पिटल्स हैं सभी को ऑर्डर दिया गया है कि भाई आप एंटी विनोम स्टॉक को अपने पास में जमा करके रखिए। यानी कि जो सांप का जहर का तोड़ होता है, यानी सांप ने किसी को काट लिया तो उसको एंटी वेनोम दिया जाता है। तो जो एंटी वेनम का जो दोस्तों एंटीडोट है बेसिकली उसको बनाकर और उसको स्टॉक करके रखिए अपने पास। ये सभी हॉस्पिटल से, हेल्थ सेंटर से बोला गया है। कारण कारण यह है कि बांग्लादेश में पिछले कुछ समय में रसल्स वाइपर के काटने के केसेस बहुत सारे नजर आए। सभी हेल्थ सेंटर्स और जो हॉस्पिटल्स है बांग्लादेश के अंदर में सभी को ऑर्डर दे दिया गया है फटाफट ये कदम उठाइए, अदरवाइज यहाँ पर मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती चलेगी और ये इंटरनेशनल न्यूज़ बन जाएगी। इस वजह से दोस्तों रसल वाइपर न्यूज़ में आया हुआ है, क्योंकि केवल यही इकलौता स्नेक है जो कि कई सारे लोगों को काट रहा है।
है ना। मतलब इसकी ऑब्वियस सी बात है, कई सारी स्पीशीज होंगी, है ना, तो इनके केसेस ज़्यादातर नजर आ रहे हैं, जिस वजह से दोस्तों हम बात करेंगे आज रसल वाइपर के बारे में। तो रसल वाइपर एक हाईली वेनमस टेरिस्ट्रियल स्नेक है, ज़मीन पर पाया जाने वाला, सिंपल सी बात है, सबसे ज़्यादा जहरीले सांप कह सकते हैं। हाईली वेनमस है मतलब इसमें जहर बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों। ये वेपेरिडे फैमिली से बिलोंग करता है, एशिया में पाया जाता है। बोला जाता है दुनिया में जो वर्ल्ड डेडलीस्ट स्नेक्स की लिस्ट होती है, यानी इंसानों के लिए जो सबसे घातक सांपों की लिस्ट है, उसमें से एक नाम रसल्स वाइपर का भी आता है। इसका साइंटिफिक नेम है दबोइया रोसेली, ठीक है, ये साइंटिफिक नेम हो गया। अब ये जो स्पीशी है दोस्तों, इसका नाम रसल वाइपर क्यों रखा गया, रीजन क्या है? रीजन यह है कि एक स्कॉटिश हर्पेटोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने इस सांप के बारे में चीज़ों को ढूंढा, डिस्क्राइब किया, डिस्कवर किया। उनका नाम था पैट्रिक रसल, तो उन्हीं के नाम पर इस सांप का नाम रख दिया गया रसल्स वाइपर, ठीक है। ये वो व्यक्ति थे दोस्तों जिन्होंने भारत के सबसे खतरनाक स्नेक्स के बारे में बताया, इसके बारे में डिस्क्राइब किया सेवनटीन नाइंटीज़ में। क्लियर। फिर बताया जाता है इंडिया में जो चार ऐसे सांप हैं जिनको डेडलीस्ट स्नेक की कैटेगरी में डाला गया है, सबसे ज़्यादा जानलेवा है, उनमें से कौन कौन से हैं देखिए, उनमें से एक तो रसल वाइपर भी है, उसके अलावा यहाँ पे कॉमन क्रेट, देन उसके बाद इंडियन कोबरा, और देन उसके बाद में सॉ स्केल्ड वाइपर। तो तीन तो ये हो गए, बाकी चौथा यहाँ पे रसल वाइपर। ये चार डेडलीस्ट स्नेक माने जाते हैं भारत के अंदर में, स्पेशली ह्यूमंस के लिए। अब इतनी देर से रसल वाइपर की बात कर रहे हैं तो क्वेश्चन यह है इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, कहाँ कहाँ पर यह पाया जाता है। तो ये वाली प्रजाति India, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Myanmar, Thailand, Pakistan, Cambodia, Tibet, China, Taiwan and Indonesia, इन सब कंट्रीज के अंदर में ये वाली स्पीशीज पाई जाती हैं, ध्यान रखिएगा। अब इन देशों में पाई जाती है ये तो समझ में आ गया। अब ये रहती कैसे एरिया में दोस्तों? सबसे खतरनाक चीज़ यह है कि जो ये सांप है ना, जैसे ज़्यादातर सांपों को घने जंगलों में रहना पसंद है, इसको घने जंगल में रहना नहीं पसंद है, ये ओपन एरिया में रहना ज़्यादा पसंद करता है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा घासें होंगी, है ना, थोड़ी झाड़ियाँ होंगी, वहाँ पे रहना पसंद करता है। फिर बताया यह भी जाता है कि जो इस सांप के काटने के केसेस सबसे ज़्यादा निकल कर आते हैं, उसके पीछे का रीज़न यहाँ पर यह है कि खेतों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है और खेतों में यहाँ पे बहुत सारे लोग काम कर रहे होते हैं, है ना। ऑब्वियस सी बात है, आज का जो एग्रीकल्चर सिस्टम है वो सबसे बड़ा सिस्टम है, ऑब्वियस सी बात है। तो वहीं पर ह्यूमन कॉन्टैक्ट से ये सीधा आ जाता है। खेतों में अगर चूहे वगैरह प्रेजेंट होंगे तो चूहों को खाने के लिए पहुंचा हुआ होता है सांप, अब वहीं पर इंसान भी है तो वो कहीं ना कहीं इस सांप के कॉन्टैक्ट में आ जाता है। अब क्वेश्चन ये है, क्या ये सांप अगर सामने दिख जाएगा तो क्या सीधा अटैक कर देता है? ऐसा नहीं है दोस्तों, ये सांप खुद अटैक करने से हमेशा बचता है, ये इंसानों को अटैक खुद से नहीं करता। बताया जाता है कि जब ये शांति से बैठा है, इंसान का गलती से, अब ऑब्वियस सी बात है कोई इंसान जानबूझ के तो अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करेगा नहीं, छेड़छाड़ नहीं करेगा। अब गलती से इसके ऊपर पैर वगैरह पड़ जाए तब ये जाकर सीधा अटैक करता है या काट लेता है।
ठीक है, और इसके बाद में ज़्यादातर लोगों की जो मृत्यु के केसेस आते हैं इसके काटने के बाद में, वो तब आते हैं जब मेडिकल ट्रीटमेंट में काफ़ी देरी हो जाए। अगर मेडिकल ट्रीटमेंट टाइम पर दे दिया जाए तो उस इंसान को सर्वाइव करवाया जा सकता है। ठीक, अब इस सांप के बारे में दोस्तों कुछ स्पेशल फीचर से ध्यान रखिएगा। आजकल ऐसे क्वेश्चंस कई बार आ रहे हैं क्योंकि <laughs> आपको यूपीएससी प्रीलिम्स देना है और एनवायरनमेंट के सेक्शन में कई एनिमल्स से रिलेटेड, रेप्टाइल्स से, एम्फीबियंस से रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं और बहुत डिटेल पूछी जा रही है, तो आपको खुद जंगल में घुसना पड़ रहा है। ऐसा हो रहा है पिछले दो सालों से तो खासकर इस बार भी ऐसा देखने को मिला और लास्ट ईयर भी ऐसा देखने को मिला। तो हर एक बेसिक इन्फॉर्मेशन को जानना हमारे लिए ज़रूरी है, वो मैं आपके सामने प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो ये जो रसल वाइपर स्नेक है, इसके फीचर्स की जब बात करते हैं दोस्तों तो ये 1.5 मीटर्स तक ग्रो कर सकता है। इसके बॉडी के ऊपर में रेडिश ब्राउन कलर के स्पॉट नजर आते हैं, ये आप देख पाओगे रेड ब्राउन कलर के स्पॉट इसके पूरे बॉडी पे देखने को मिलते हैं और उन स्पॉट के किनारे ब्लैक और व्हाइट कलर की आउटलाइन भी देखने को मिलती है। ये ब्लैक है, ये व्हाइट आउटलाइन, तो ये इसकी डिटेलिंग्स हो गई। इसका अगर आप सर देखते हैं तो ट्रायंगुलर शेप में, कहने का मतलब है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इसका ट्रायंगुलर शेप में हेड देखने को मिलता है। छोटा सा हेड है लेकिन है खतरनाक। इसकी नॉस्ट्रल्स काफ़ी बड़ी होती हैं, छोटी छोटी आंखें हैं। बताया जाता है कि ये जो स्नेक है ये एक नॉक्टर्नल है। नॉक्टर्नल मतलब जैसे जैसे रात होती है उतना ही ज़्यादा ये एक्टिव होता है। दिन में एक जगह बैठा रहेगा, रात में ज़्यादा एक्टिव रहेगा। और ये भी एक बात, बात बताई जाती है, जो ये स्नेक हैं दोस्तों ये सेडेंट्री हैं, यानी अक्सर इन्हें एक ही जगह पर रहना पसंद रहता है, वहाँ से हिलते नहीं है। कई कई दिनों तक यहाँ पर ये सांप नहीं हिलता है तो आलसी है, तो <laughs> एक जगह पे वहाँ पर रहना इसको ज़्यादा पसंद है, कई कई दिनों तक वहाँ से हिलता तक नहीं है। अब बात है कंजर्वेशन स्टेटस की, यह है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्वेश्चन एग्जामिनेशन में कई बार सीधा कंजर्वेशन स्टेटस से पूछ लिए जाते हैं। तो इस रसल वाइपर को आईयूसीएन के अंदर में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में कवर किया गया है, ध्यान रखिएगा। कहने का मतलब है कि इसकी पॉपुलेशन भी अच्छी खासी अवेलेबल है, तो इस वजह से लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में इसको रखा गया है। ठीक, आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले दोस्तों मेक श्योर क्या कीजिए, वीडियो पे जो लाइक का बटन यार उसको प्रेस कर दिया करो। इस समय इस चैनल को रियलिटी में आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। कई सारे इश्यूज हम फेस कर रहे हैं चारों तरफ से, यूट्यूब की साइड से भी इश्यूज कई सारे हैं, है ना, वीडियोस एडिटिंग में इश्यूज आ रहे हैं, अपलोडिंग में इशू आ रहे हैं और वीडियो देरी से अपलोड हो रहा है, बहुत सारी दिक्कतें आ चुकी हैं यार पिछले साल से अभी तक। तो खैर उन सबको मैनेज कर रहे हैं, जैसे तैसे अपना चल रहे हैं। अपनों ने कभी भी वीडियो मिस नहीं किया है, चाहे कितनी परेशानी आए, चाहे कुछ भी हो जाए, वीडियो चाहे लेट से अपलोड हो, लेकिन हुआ है, है ना। तो मेक श्योर करना यार वीडियो पे आप सपोर्ट दिखाएं। 2000 लाइक्स का हमने टारगेट रखा है, जिसको प्लीज़ आप सभी अचीव करवा सकते हैं। बात हो रही है यहाँ पर बारदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। Again very important topic for the GS paper number three environment. Environment के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे टॉपिक रेलिवेंट होते हैं, ज़्यादातर इनकी लोकेशंस वगैरह आपसे पूछ ली जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे न्यूज़ क्या निकल कर आती है, खबर यह है कि ये जो बारदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है दोस्तों, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अभी कुछ स्पॉटेड डियर और सांबर्स को गिर फॉरेस्ट से ट्रांसलोकेट किया जा रहा है, यानी गिर वाले जंगल से निकालकर इनको इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में लाया जा रहा है। इस वजह से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी चर्चाओं में है। आपसे मैंने The Hindu के वीडियो में भी बोला था, इसको अच्छे से मैप में देखिएगा। तो बारदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोस्तों कहाँ पे लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है, इसको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया का मैप है, ये रहा गुजरात। गुजरात के साथ में कौन कौन से स्टेट्स है जो कि बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, तो ऊपर में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा राजस्थान। गुजरात एक इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है पाकिस्तान के साथ में, देन पीछे है मध्य प्रदेश, देन साउथ में है महाराष्ट्र, और इधर यहाँ पर आपको दमन एंड दीव भी देखने को मिल जाता है, और इधर आपका अरेबियन सी नजर आएगा। ठीक है, तो यहीं पर गुजरात में है Barda wildlife sanctuary. Clear. Rivers की बात करेंगे दोस्तों तो ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट नदियां हैं, एक है बिलेश्वरी रिवर और दूसरी है जोगरी रिवर। ठीक है, और दो डैम भी यहाँ पे नजर आते हैं, एक का नाम है खामला और दूसरा का नाम है फोडरा। ये दो डैम बांध भी बनाए गए हैं इन नदियों के ऊपर। इस बारदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास जो लोग रह रहे हैं वो हैं मलधारीज, है ना, फिर है भारवत्स, राबारीज, गादवीज, ये सभी लोग ज़्यादातर इस पर्टिकुलर रीजन में रहते हैं। क्लियर। दोस्तों बारदा वाली जो जगह है इसको अभी एक सेकेंड होम बताया जा रहा है, इसको as a second home develop कर रहे हैं एशियाटिक लायन के लिए। आपको पता होगा जो हमारी राज्य सरकार है उन्होंने एक गिर बारदा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था 1979 में, जहां पर मेन पर्पस है उस एरिया को एशियाटिक लायन के लिए डेवलप करना। आपको पता होगा जो लायन, जो शेर होते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है एशियाटिक जो स्पेशली भारत में पाया जाता है और हमारे गिर फॉरेस्ट रीजन में यानी गुजरात में, और एक होता है अफ्रीकन जो कि अफ्रीका के कई सारे देशों में पाया जाता है। ठीक है, क्लियर। अब बात आती है फ्लोरा की दोस्तों, तो इस बारदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कई सारे अलग अलग प्रकार की प्लांट्स की स्पीशीज देखने को मिलती हैं। कई सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो कि दवाइयों का काम करती हैं। यहाँ पर कई सारे एनिमल्स की स्पीशीज भी पाई जाती हैं, लेपर्ड है ना, वाइल्ड बोर, जैकाल, ये सब पाए जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हमने अभी थोड़ी देर पहले एशियाटिक लायन की बात की, क्योंकि जब जब गिर वाले रीजन की बात होती है तब तब एशियाटिक लायन का नाम सभी जगह पर आता है। तो एशियाटिक लायन जो है इसका साइंटिफिक नेम है पैंथेरा लियो पेर्सिका। अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट लायन की स्पीशी है ये इंडिया के लिए, ठीक है। और जैसे मैं आपको बता चुका हूं अफ्रीका और एशियाटिक लायन में कुछ फर्क है। अफ्रीका वाले लायन अफ्रीका के कई सारे देशों में पाए जाते हैं, जबकि एशियाटिक लायन केवल भारत में पाया जाता है, स्पेशली गिर वाले रीजन में। गिर फॉरेस्ट और नेशनल पार्क जो है इंडिया में, स्पेशली गुजरात वाले हिस्से में। अब हम बात कर रहे हैं एशियाटिक की, तो एशियाटिक लायन का कंजर्वेशन स्टेटस क्या है? आईयूसीएन के अंदर में इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है, ध्यान रखिएगा, यानी प्रजाति काफी ज्यादा खतरे में है। फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में इसको शेड्यूल वन में रखा गया है।
एक प्रोटेक्शन दे रखी है, आप इसका शिकार वगैरह नहीं कर सकते। फिर साइट्स में अपेंडिक्स वन में कवर किया गया है, that means इसका इंटरनेशनल व्यापार वगैरह नहीं कर सकते, उस पर कई सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं। जबकि अफ्रीकन लायन का जो आईयूसीएन स्टेटस है वो है वल्नरेबल, यानी इसकी प्रजाति फिर भी अच्छी खासी अवेलेबल है, ज़्यादा पॉपुलेशन है इसकी, लेकिन एशियाटिक लायन का आईयूसीएन स्टेटस है एंडेंजर्ड, यानी कि इसकी प्रजाति काफ़ी खतरे में है। क्लियर? चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल सुपर इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। बात हो रही है methane emissions from Nord Stream. दोस्तों नॉर्ड स्ट्रीम समुद्र के अंदर से निकाली गई एक पाइपलाइन है जो रशिया से सीधा यूरोप में जाती है, स्पेशली जर्मनी से। तो रशिया से जर्मनी को जोड़ने का काम करती है, क्योंकि यूरोप जो है बहुत सारा नेचुरल गैस खरीदता है, किससे? रशिया से, क्योंकि यूरोप में ठंड पड़ती है भैया, चाहिए जलाने के लिए, गर्मी हीट वगैरह प्रोड्यूस करने के लिए, तो उसके लिए इन नेचुरल गैस का यूज़ होता है। तो ये एक पाइपलाइन निकाली गई है, पहले मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। इस पाइपलाइन का नाम है नॉर्ड स्ट्रीम। सीधा ये रशिया से जाकर जुड़ती है कहाँ पर? यूरोपीय यूरोपियन यूनियन से। और आपको पता है यूरोप में जर्मनी और ऐसे करके बहुत सारे देश हैं, लगभग 27 देश आते हैं यूरोप में। तो वो जो 27 कंट्रीज़ हैं दोस्तों, उन तक ये सप्लाई करता है नॉर्ड स्ट्रीम अपने गैस को, लेकिन सप्लाई होती कहाँ से है? सीधा जर्मनी से। अब बताया ये गया है, ये जो फोटो आपको दिख रहा है दोस्तों, ये पिछले साल का है, साल 2023 में ये जो पाइप यहीं पर समुद्र के नीचे से जा रहा है, बीच में कहीं पर इस पाइप पे अटैक हुआ या विस्फोट हुआ, पाइप में से मीथेन लीक होने लगा और मीथेन लीक होकर इस तरीके समुद्र के ऊपर आ रहा था और इतने एरिया में जो समुद्र का पानी है वो भयंकर तरीके से उबल रहा था। पिछले साल बहुत सारे वीडियोस वायरल हुए थे, मैंने खुद पढ़ाया था, मैंने वीडियो शेयर भी किया था, ठीक है। तो ये सिनेरियो पिछले साल निकल कर आए। अब इस साल हम क्यों बात कर रहे हैं? इस साल इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि बताया जा रहा है कि इस इस पाइपलाइन में से जो मीथेन निकल कर आया है ना दोस्तों, वो मीथेन अभी भी उस एरिया में प्रेजेंट है, जो कि उस एरिया के एनवायरनमेंट को बर्बाद कर रहा है। इसी वजह से आज के समय पर इस नॉर्ड स्ट्रीम की चर्चा हो रही है। तो अब एक नई स्टडी पब्लिश हुई है यूनिवर्सिटी ऑफ गोथेनबर्ग की साइट से। इनके जो रिसर्चर्स हैं उनका कहना यह है कि जो मीथेन गैस रिलीज हुई थी इस पाइपलाइन से पिछले साल बाल्टिक सी में, वो इस एटमॉस्फेयर में फंसी हुई है और हमारे एनवायरनमेंट को डैमेज कर रही है। समझ गए? अब नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन के एक दो मैप और देखिए दोस्तों। ये रशिया है, इधर यहाँ पे जर्मनी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पाइपलाइन इस तरीके से आता है। वैसे इस प्रकार की दो पाइपलाइन है, नॉर्ड स्ट्रीम वन एंड टू। हम बात कर रहे हैं वन की, तो ये पाइपलाइन वाबॉक से गुजरती है और इस तरीके से जाके जर्मनी में जुड़ती है और इससे गैस की सप्लाई करता है रशिया, कहाँ पर? यूरोप के अंदर में। लास्ट ईयर आपको पता है रशिया यूक्रेन का पूरा डिस्प्यूट हुआ, वॉर हुआ, उसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा इशूज़ थे। तो इस पाइपलाइन पर अटैक हुआ ऐसा रशिया ने बोला, जिसके बाद इसमें से कई सारा मीथेन निकल रहा था और वो निकलकर पानी को उबाल रहा था। ये पानी लगातार खौल रहा था उस पर्टिकुलर रीजन में, ठीक है। अब क्वेश्चन यह है कि सर ये मीथेन होता क्या है, क्योंकि यहाँ पे स्पेशल फोकस मीथेन पर ही किया गया है। तो मीथेन एक प्राइमरी कंपोनेंट है हमारे नेचुरल गैस का।
और मीथेन दोस्तों रिस्पॉन्सिबल है ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी, है ना, यानी पोल्यूशन कर रहा है, टेम्परेचर को गर्म कर रहा है, उसके पीछे की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मीथेन की है। तो मीथेन है क्या? एक प्रकार की गैस है जो कि कलरलेस और ओडरलेस है। एक फ्लेमेबल वाटर इंसॉल्युबल गैस है, यानी ये गैस आग ही पकड़ सकती है, लेकिन पानी में घोलो तो पानी में घुल भी जाएगी। इसको हम जानते हैं मार्श गैस के नाम से या मिथाइल हाइड्राइड के नाम से भी इसको जाना जाता है। आराम से आग पकड़ सकती है। इसके जो वेपर्स होते हैं वो हवा से हल्के होते हैं। फिर बताया जाता है यहाँ पर कि जब कह सकते हो हीट वगैरह होती है, काफ़ी तेज़ी से गर्म होती है, एक इंटेंस हीट यहाँ पे जनरेट होती हुई नजर आती है इस गैस के माध्यम से। एक पावरफुल गैस है जो कि कहीं ना कहीं खतरनाक है और बताया जा रहा है कि आज के समय पर कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा 80 गुना ज़्यादा यहाँ पर यह देखने को मिलेगी 20 सालों के अंदर अंदर, जो एटमॉस्फेयर में रिलीज़ हो रही है। तो एटमॉस्फेयर जो लगातार गर्म हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसके पीछे का रीज़न यहाँ पर मीथेन भी है दोस्तों। अब क्वेश्चन यह है कि यार मीथेन कई सारी जगह से रिलीज़ होता है, ये सही बात है। मीथेन के जो सबसे बड़े सोर्सेस हैं वो है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर खेती बाड़ी से बहुत सारा मीथेन रिलीज़ होता है, फॉसिल फ्यूल से निकलता है, और जो कूड़ा करकट होता है ना, आपके लैंडफिल्स में बड़े बड़े यहाँ पर भंडार लगे हुए हैं कूड़ों के, है ना, वो जब डिकम्पोज किया जाता है तो उससे भी मीथेन रिलीज़ होता है। और मीथेन का इम्पैक्ट काफ़ी बुरा है ह्यूमंस के लिए या हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। और ध्यान रखिएगा, मीथेन का जो एमिशन होता है, ये जो पोल्यूशन होता है, इससे ग्राउंड लेवल पर ओजोन पोल्यूशन भी होता है। हमारे ज़मीन पर जो ओजोन पोल्यूशन है वो भी बढ़ रहा होता है, जिससे अगेन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। इससे डेथ की संख्या बढ़ने लगती है, ह्यूमन प्रोडक्टिविटी कम हो रही होगी, एनवायरनमेंट और ज़्यादा डैमेज हो रहा होगा। ध्यान रखना इसके बारे में। ये हो गया मीथेन की बात। अब आती है बाल्टिक सी की बात। कहोगे मीथेन और बाल्टिक सी, इन दोनों का कनेक्शन क्या है? कनेक्शन ये है, मैंने आपको एक फ़ोटो दिखाया था अभी कि जो ये नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है समुद्र के नीचे से गुजर रही है। ये समुद्र कौन सा है दोस्तों? ये समुद्र बाल्टिक सी ही है जिसमें मीथेन रिलीज हुआ है। इस वजह से यहाँ पे हम बाल्टिक सी की बात कर रहे हैं। तो बाल्टिक सी यहाँ पर एक एनक्लोज सा एरिया, थोड़ा दबा दबा सा समुद्र देखने को मिलेगा जो कि हमारे नदर्न यूरोप में है। अगर पर्टिकुलरली मैप देखेंगे तो ये हो गया फिनलैंड, ये हो गया जर्मनी, ये हो गया रशिया। ये जो नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है ना, वो इस तरीके से आ रही है और ऐसे जाकर जर्मनी में सीधे जाके जुड़ती है। तो यहीं पर बाल्टिक सी है, ये आप देख रहे होंगे, ये रहा बाल्टिक सी। बाल्टिक सी के आसपास कई सारे यूरोपियन कंट्रीज हैं जो कि इसके साथ में बाउंड्रीज को अपनी शेयर करते हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब बताया ये भी गया है कि बाल्टिक सी के आसपास कौन कौन से देश हैं, तो इस समुद्र से कौन कौन से देश अपनी बाउंड्रीज को लगाते हैं दोस्तों? तो उसमें स्वीडन है, पोलैंड है, Lithuania, Latvia, Finland, Estonia, Germany, Denmark and Russia. ये सभी कंट्रीज यहाँ पर हैं। ये रहा स्वीडन, ये रहा फिनलैंड, ये रहा Estonia, Latvia, Lithuania, Russia, Poland and then Germany. ये सब बाल्टिक सी के आसपास हैं। ये रहा बाल्टिक सी, सामने एक गल्फ है जिसका नाम है गल्फ ऑफ बोथनिया। यहाँ पर एक बे भी आपको नजर आएगा, बीच में डैनिश स्ट्रेट भी है और आप देख पाओगे बराबर में नॉर्थ सी भी है। ये जो नॉर्थ सी है दोस्तों, इसको लेकर अब की बार यूपीएससी में प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया था, याद है ना?
है ना। बाउंड्रीज को लेकर पूछा गया था कौन कौन से देश नॉर्थ सी के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, ध्यान रखिएगा। इस वजह से आपके सामने मैं एक ट्रिक लेकर आया हूं कि यहाँ पे जो बाल्टिक सी के आसपास देश हैं इनको आराम से आसानी से याद कैसे रखा जाए। तो याद रखने के लिए एक ट्रिक है, ध्यान रखिएगा, रूठा हुआ जर्मनी यानी rude Germany sell Poland and Finland. ध्यान रखिएगा R U D E, rude Germany sell Poland and Finland, ये ट्रिक ध्यान रखिएगा। अब आर यू डी ई की फुल फॉर्म क्या है, आर यू से हो गया रशिया, डी ई से हो गया डेनमार्क। अब जर्मनी पूरा वर्ड यूज कर लिया। सेल की फुल फॉर्म क्या हो गई, Sweden, Estonia, Latvia and Lithuania, और पोलैंड और फिनलैंड है ही, तो ये सब कंट्रीज हो गई। ध्यान रखना, rude Germany sell Poland and Finland, ये आपकी ट्रिक है बाल्टिक सी के आसपास के देशों के नाम याद रखने की, आसान रहेगा याद रखने के लिए। हाँ, रूठे हुए जर्मनी ने क्या करा, पोलैंड फिनलैंड को उठा के बेच दिया। <laughs> अब आते हैं यहाँ पर, जैसे मैंने बोला कि जो ये हमारा बाल्टिक सी है, यहाँ से एक डैनिश स्ट्रेट गुजरता है और उस स्ट्रेट से सीधा ये सी अटलांटिक ओशन से जुड़ जाता है, ठीक है। और इस बाल्टिक सी में तीन इंपॉर्टेंट गल्फ हैं, एक है गल्फ ऑफ फिनलैंड, ये आपको दिख रहा होगा, एक है गल्फ ऑफ बोथनिया और नीचे यहाँ पर गल्फ ऑफ रागा आपको दिखेगा, ठीक है। ये तीनों अलग अलग गल्फ हैं, Gulf of Bothnia, Gulf of Finland and Gulf of Riga. Raga बोल रहा हूँ, रीगा। क्लियर? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। I hope आपको बढ़िया तरीके से क्लैरिटी मिल रही है और आराम से हर एक पॉइंट समझ में आ रहा है। तो यही हमारा पर्पज़ है, हर एक आर्टिकल को आराम से और सटीक तरीके से समझे कि क्वेश्चन आए तो वो यहीं से आएगा। अगला टॉपिक, यहाँ पे बात हो रही है ग्लेस फ्लेयरिंग के बारे में, गैस फ्लेयरिंग के बारे में। हाल ही में काफी न्यूज में आया है दोस्तों। जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो गैस फ्लेयरिंग होता क्या है, आइए जानते हैं ये खबरों में क्यों है। खबरों में इसलिए है क्योंकि वर्ल्ड बैंक की global gas flaring tracker report अभी रिसेंटली रिलीज हुई है, जिसने बताया 2023 में जो गैस फ्लेयरिंग हुई है वो तेजी से बढ़ी है, 9 बिलियन क्यूबिक मीटर से बढ़ोतरी देखने को मिली है, यानी टोटल 148 बिलियन क्यूबिक मीटर की गैस फ्लेयरिंग हुई है। अब गैस फ्लेयरिंग होती क्या है, ज़रा मैं आपको ये बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर ये फोटो आप देखिए, इस फोटो में आपको दिख रहा है कि ये बेसिकली एक पेट्रोलियम रिफाइनरी है, यानी समुद्र में से कच्चे तेल को निकाला जा रहा है, उसी कच्चे तेल से पेट्रोल वगैरह बनाया जाएगा। लेकिन दोस्तों जब ये तेल वगैरह निकाला जाता है, ये रिफाइनरीज के आसपास भी आप देख पाओगे रिफाइन किया जाता है, तो वहाँ पर इस तरीके से गैस फ्लेयरिंग लगाई जाती है। क्यों? क्योंकि जब ऑयल एक्सट्रैक्शन होता है, तेल बनाया जा रहा है, प्रोड्यूस किया जा रहा है, तो उसमें से गैस रिलीज होता है, प्रेशर रिलीज होता है। तो उस प्रेशर को यहाँ पर दोस्तों रिलीज करवाना, ये यहाँ पर पूरा प्रोसेस होता है गैस फ्लेयरिंग। तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये ज़रूरी भी है ऐसे पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में। इस वजह से बोला जाता है गैस फ्लेयरिंग क्या है, ये बेसिकली नेचुरल गैस की बर्निंग है जो कि हमारे ऑयल एक्सट्रैक्शन के साथ में एसोसिएटेड है। समुद्र से हम तेल निकाल रहे हैं तो बहुत सारा गैस रिलीज हो रहा है, तो उस गैस को यहाँ पर कह सकते हो बर्न करके रिलीज कर देना, ये हमारा मेन पर्पस है, ज़्यादा प्रेशर नहीं बनाना, प्रेशर बेसिकली रिलीज कर देना उस गैस का, इसको बर्न करके। तो ये गैस फ्लेयरिंग का कॉन्सेप्ट अपनाया जाता है। ये जो प्रैक्टिस है ये लंबे समय से चलती भी आ रही है, लगभग 160 ईयर्स पहले से ये भी बताया गया है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब दोस्तों गैस फ्लेयरिंग को लेकर कई बार इसके ऊपर एलिगेशंस लगाते हैं या इसको लेकर कंसर्न्स भी उठाए जाते हैं कि इससे बहुत सारा प्रदूषण होता है, जो कि सही बात भी है, क्योंकि वैसे अगर आप देखेंगे तो गैस फ्लेयरिंग बिल्कुल सेफ है, लेकिन बहुत सारा वेस्ट और पॉल्यूशन जनरेट करती है, डेफिनेटली ये भी मानना पड़ेगा। ठीक है, ऑयल प्रोडक्शन से जो गैस आ रही है उसी को यहाँ पे रिलीज किया जा रहा है, तो इससे प्रदूषण हो रहा है, इसका नेगेटिव इंपैक्ट एनवायरनमेंट पर भी पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो गैस है इसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड रिलीज होता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड जो कि हाईली रिएक्टिव गैस है। ठीक है, इसके अलावा नाइट्रिक ऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड ये डायरेक्टली यहाँ पर रिलीज होते हैं और ये वो गैसेस हैं दोस्तों जो सीधा हमारी एयर की क्वालिटी को बर्बाद करती हैं, तो इसका नेगेटिव इंपैक्ट भी है, बट वैसे कंप्लीटली सेफ है। गैस के प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर इस तरीके से गैस फ्लेयरिंग की जाती है। तो पिछले कुछ समय पर गैस फ्लेयरिंग बहुत ज़्यादा हुई है, 9 बिलियन क्यूबिक मीटर से बढ़ोतरी देखने को मिली है दुनिया में, ये हमारी रिपोर्ट ने बताया, जिस वजह से ये कॉन्सेप्ट न्यूज़ में बना हुआ है। क्लियर? चलिए आते हैं एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। आपने देखा होगा पिछले दो तीन दिनों में एक सिंगर की बहुत चर्चा हुई है। ये वो सिंगर हैं, इनका नाम है अलका याग्निक। तो हुआ ये, इन्होंने ये बताया कि इन्हें कहीं ना कहीं सुनने में तकलीफ हुई, इनको एक हेयर इशू हो गया है, कान से संबंधित, सुनने से संबंधित एक बीमारी हो गई है, जिसका इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है। और ध्यान से सुनना दोस्तों, इसको लेकर यहाँ पे एक अवेयरनेस भी है, जागरूकता भी है, उसको भी यहाँ पे समझना होगा। दूसरी बात, ये बीमारी ऐसी है किसी को होती है तो 48 घंटे के अंदर अंदर आपको इलाज करवाना होगा, ट्रीटमेंट लेना होगा, अदरवाइज ये आपकी प्रॉब्लम्स को बढ़ा सकता है। अब इस हियरिंग लॉस की कंडीशन को बोला जाता है सेंसरी न्यूरल डीफनेस। क्या? सेंसरी न्यूरल डीफनेस, ये नाम ध्यान रखेगा। तो हाल ही में यहाँ पर ये इनके अंदर में बीमारी पाई गई, जिस वजह से चर्चाओं में आई है। अब सिंगर ऑब्वियस सी बात है, कई सारे गाने सुनती होंगी, लंबे समय तक हियरिंग करती होंगी, तो वो भी एक असर देखने को मिल सकता है। आइए आगे मैं बताऊंगा इसके बारे में। तो सेंसी सेंसरी न्यूरल डीफनेस होता क्या है? एक प्रकार का हियरिंग लॉस, सुनने में सीधा तकलीफ होना। अब ये होती कैसे है? हमारे कान के अंदर का जो हिस्सा है दोस्तों, इनर ईयर है, वो डैमेज हो जाता है। या फिर ऐसी नर्व, हमारे कान में एक नर्व है जो क्या करती है, आवाज़ को, जैसे आपके पास में आवाज़ आ रही है तो आपके कान से सीधा दिमाग तक जाती है, तभी तो आप उस आवाज़ को डिकोड कर पाते हो, समझ पाते हो। तो वो जो नर्व है दोस्तों, या तो वो नर्व डैमेज हो जाती है इस पर्टिकुलर डीफनेस वाले केस में। तो ये जो सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस है, ये एक नेचुरल प्रोसेस है। हो सकता है, देखो कई भी आपने देखा भी होगा, नॉर्मली होता है घर में दादा दादी भी होते हैं, तो उनकी उम्र बहुत ज़्यादा होती है तो उनको सुनने में तकलीफ होती है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ रही होती है वैसे वैसे यहाँ पर ये डीफनेस की प्रॉब्लम बढ़ती है। लेकिन नौजवानों में ये प्रॉब्लम देखना ये थोड़ा सा कंसर्निंग सिचुएशन है। रीज़न यह है क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा ईयरफोन्स का यूज़ हो रहा है, हेडफोन्स का यूज़ हो रहा है, और वो लोग ईयरफोन्स का यूज़ तो कर रहे हैं, ठीक है, उसके अंदर लाउड म्यूजिक सुन रहे हैं लंबे लंबे समय तक, घंटों घंटों तक ईयरफोन्स लगे रहते हैं। वो दोस्तों एक परमानेंट डैमेज क्रिएट कर रहा है लोगों में, कान के अंदर स्पेशली। तो ये लॉन्ग आवर्स तक लगा पाना ये दोस्तों थोड़ा सही नहीं है। इसके ऊपर आपको भी यहाँ पे थोड़ा सा एक्शन लेना होगा। कई सारे लोग ऐसे होंगे जो पढ़ाई करते होंगे, वीडियोस वगैरह देखते होंगे, और कई सारे लोग ऐसे होंगे जो वीडियोस अभी देख रहे होंगे, वो भी ईयरफोन्स लगाकर देख रहे होंगे। ठीक है, नॉर्मल है, सभी लोग लगाते हैं। लेकिन दोस्तों जो साउंड है उसको एक लेवल में मेंटेन करना, और दूसरी चीज़ यहाँ पे फोकस ये करना कि मैं लंबे लंबे घंटों तक यहाँ पर उसको ना लगा के रखूँ, अदरवाइज उससे डैमेज हो सकता है। डेफिनेटली हर एक चीज़ जो एक्स्ट्रा में एक्स्ट्रा वे में करेंगे तो उसका नेगेटिव इंपैक्ट होता है, तो उसको यहाँ पर भी इंप्लीमेंट किया जाएगा। अब होता यह है कि इस पर्टिकुलर केस में इंसान के कानों के अंदर में दोस्तों एक ऑर्गन होता है स्पाइरल शेप में, उसको बोलते हैं कॉक्लिया। अगर ये कैसा दिखता है, अगर हम ये देखें तो ये आपका कान हुआ, ये अंदर जाएंगे तो यहाँ पर ये आप देख पाओगे स्पाइरल शेप में एक ऑर्गन है, क्या बोलते हैं इसको, कॉक्लिया। ध्यान रखिएगा, कॉक्लिया यहाँ पे इसको बोला जाता है। इस कॉक्लिया के पास में कुछ हेयर्स होते हैं, इसके ऊपर हेयर्स होते हैं, है ना, और ये हेयर्स दोस्तों मेन रोल प्ले करते हैं आपके वाइब्रेशंस को कन्वर्ट करके न्यूरल सिग्नल्स में बदलना। तो ये जो हेयर्स हैं बहुत ज़रूरी हैं, इन्हीं का मेन काम है जो आपके वाइब्रेशन आ रहे हैं साउंड वेव्स के माध्यम से, इनको न्यूरल सिग्नल्स में वो चेंज करते हैं। यानी कि कहने का मतलब है ये सीधा वो नर्व्स हैं जहां पर आपकी जो भाषा है या फिर जो भी साउंड है उसको सीधा ब्रेन तक ट्रांसमिट करता है। तो यहाँ पर ये ऑर्गन आपका डैमेज होना बहुत बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है। अब यहीं पर एक सवाल और आता है कि सर ये सेंसरी न्यूरल डीफनेस के पीछे के कारण क्या हो सकते हैं? तो कारण में एक तो आपका जेनेटिक फैक्टर्स हो सकता है, हो सकता है फैमिली में पहले से आ रही हो तो वो कॉम्प्लिकेशन ऐसे आगे चलती रहती है। दूसरा नॉइस एक्सपोजर, आप बहुत ज़्यादा लाउड नॉइस में रह रहे हैं आसपास, लंबे लंबे समय तक यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो शोर शराबा है उसमें रह रहे हैं, तो इससे भी हियरिंग लॉस की प्रॉब्लम हो सकती है। तीसरा, उम्र के साथ बढ़ना, धीरे धीरे यहाँ पर क्या होता है, जो हेयर होते हैं ना वो कॉक्लिया के ऊपर में, वो धीरे धीरे डिस्ट्रॉय होने लगते हैं, तो उम्र के साथ में भी यहाँ पर आवाज़ आनी कम हो जाती है। फिर इन्फेक्शन एंड डिजीज़, ये कोई बीमारी हो सकती है जैसे मेनिंजाइटिस और मम्प्स या मीजल्स या ऑटो इम्यून डिजीज़। दोस्तों ये जो कुछ बीमारियां हैं, ध्यान रखिएगा, मेनिंजाइटिस, मम्प्स, मीजल्स, इस प्रकार की बीमारियां भी एक मेन कारण बन सकती है, क्योंकि ये बीमारियों की वजह से भी सीधा हियरिंग लॉस पर इंपैक्ट पड़ता है। फिर आपके सर में कोई इंजरी हो गई या कान में कोई इंजरी हो गई तो उससे भी इंपैक्ट पड़ सकता है। या कई बार इंसान बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स का यूज़ कर लेता है, कुछ दवाइयाँ ऐसी इस्तेमाल करना जिसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ जाता है, या फिर कीमोथेरेपी ड्रग्स का यूज़ कर लेना, तो ये भी कहीं ना कहीं दोस्तों ये मेडिकेशन आपके टॉक्सिक मेडिकेशन में बदल जाता है, जिससे यहाँ पर ये हेयरिंग लॉस की प्रॉब्लम हो सकती है।
फिर बात आती है सिम्टम्स की, लक्षण की। इसमें लक्षण क्या है? यहाँ पे आप चीज़ों को सही से समझ नहीं पाओगे क्योंकि कान में आवाज़ नहीं जा रही होगी, साउंड डिस्टॉर्टेड सी लगेगी, कान में बस खाली बज या हिस करके आवाज़ आ रही होगी या रिंग रिंग करके आवाज़ आ रही होगी, ज़्यादा कुछ यहाँ पे आपको सुनाई देगा नहीं, है ना। जो हाई पिच साउंड्स होती है उनको सुनने में काफ़ी मुश्किल होगा। ये सभी दिक्कतें आप कह सकते हो एज अ लक्षण के तौर पर दिखाई देती हैं इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम में। क्लियर? I hope आपको मज़ा आया होगा। मज़ा आया होगा तो थम्स अप करना। अब चलिए बात करते हैं आज के प्रैक्टिस क्वेश्चंस की। देखते हैं कि आज के लेक्चर में जो आपने अभी पढ़ा है कितने कंसंट्रेशन से हर एक चीज़ को सुना है। अब मैं आपको लगातार बहुत सारे क्वेश्चंस दूंगा, उनको अटेम्प्ट करना, ठीक है। उन सबको यहाँ पर उनके आंसर देते हुए चलना, फिर लास्ट में एक साथ सभी क्वेश्चंस के आंसर्स दूंगा, उनको चेक करना, रीमैच करना, देखना आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं और कितने गलत किए हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन, यहाँ पर बात हो रही है रसल्स वाइपर के बारे में। तो रसल्स वाइपर के रेफरेंस में आपके पास में दो स्टेटमेंट से बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक हाईली वेनोमस टेरेस्ट्रियल स्नेक है, एक ऐसा सांप जो बहुत ज़्यादा जहरीला है और ये केवल और केवल सब सहारा अफ्रीका में पाया जाता है, उसके अलावा कहीं नहीं पाया जाता। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो रसल वाइपर है इसको एज अ एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है, आईयूसीएन रेड लिस्ट में इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं ना दोस्तों, अगले प्रश्न में बात हो रही है सेंसरी न्यूरल डीफनेस के बारे में। तो सेंसरी न्यूरल डीफनेस से रिलेटेड अगेन आपके पास में दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये जो पर्टिकुलर बीमारी है दोस्तों ये होती है जब आप लंबे समय तक नॉइस में रहेंगे तो। दूसरा, ये उन इंसानों में भी हो सकती है जो मेनिंजाइटिस या मम्प्स जैसी बीमारी से गुजर रहा हो। तो बताइए यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। Now next question में यहाँ पे दोस्तों गैस फ्लेयरिंग के बारे में बात की गई है। तो गैस फ्लेयरिंग से रिलेटेड आपके पास में अगेन दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो गैस फ्लेयरिंग है ये ऐसा प्रोसेस है जहां पर नेचुरल गैस को बर्न किया जाता है ऑयल एक्सट्रैक्शन के साथ में, यानी ऑयल भी प्रोड्यूस हो रहा है उसके साथ साथ जो गैस रिलीज हो रही है उसको हम बर्न कर रहे हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो गैस फ्लेयरिंग है दोस्तों ये काफ़ी सारे नाइट्रोजन ऑक्साइड को रिलीज करता है, वो नाइट्रोजन ऑक्साइड सीधा हमारी एयर क्वालिटी को इंपैक्ट करता है। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। Now next question बात करता है मीथेन के बारे में। तो मीथेन के रेफरेंस में अगेन आपके पास में तीन स्टेटमेंट्स हैं, बताना है इनमें से कितने स्टेटमेंट सही हैं, how many of the above statements are correct. पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो मीथेन है दोस्तों एक short lived green house gas है। दूसरा, ये colourless, odourless and flammable water insoluble gas है। तीसरा, जो मीथेन है ये ग्राउंड लेवल पर ओजोन पॉल्यूशन नहीं करता, does not leads to ground ozone level pollution. तो बताइए तीनों में से कितने स्टेटमेंट सही हैं? ऑप्शन नंबर ए केवल एक, बी केवल दो, सी तीनों सही हैं या फिर डी तीनों के तीनों गलत हैं।
तो दोस्तों ये हैं हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। चलिए एक एक करके मैं सभी क्वेश्चंस के उत्तर आपको दे देता हूं ताकि आप रीमैच कर सकें और देख सकें कितने सही किए हैं और कितने गलत किए हैं। तो यहाँ पे बात हो रही थी, आखिरी वाले क्वेश्चन से देखना शुरू करेंगे। बात हुई थी मीथेन के बारे में। तो पहला स्टेटमेंट, मीथेन क्या एक ग्रीन हाउस गैस है? बिल्कुल है। दूसरा, क्या ये colourless, odourless, flammable, water insoluble gas है? ये भी सही है। तीसरा, क्या ये ग्राउंड लेवल पर ओजोन पॉल्यूशन नहीं करता? ये गलत है दोस्तों, ये पॉल्यूशन करता है। दैट इज वाई इन तीनों में से कितने स्टेटमेंट सही हुए? केवल दो, यानी option number B only two is the correct answer. फिर आपसे अगले प्रश्न में पूछा गया गैस फ्लेयरिंग के बारे में कि बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर नेचुरल गैस को बर्न किया जाता है ऑयल एक्सट्रैक्शन के साथ में, तो ये इस बात भी दोस्तों सही है। दूसरा, ये नाइट्रोजन ऑक्साइड्स को रिलीज करता है जो हमारी एयर क्वालिटी को इंपैक्ट करता है, ये भी बात सही है। तो इसके बेसिस पर आपके option number C both one and two is the correct answer. फिर आपसे अगले प्रश्न में पूछा गया सेंसरी न्यूरल डीफनेस के बारे में बताइए, दो स्टेटमेंट्स है, दोनों में से कौन सा सही है। पहला कि ये जो प्रॉब्लम है ये लाउड नॉइस के एक्सपोजर की वजह से होती है, ये भी सही बात है, लंबे समय तक आप शोर शराबे में लेंगे तो इससे प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा, ये उन व्यक्तियों में होती है जो मेनिंजाइटिस और मम्स जैसी बीमारियों से गुजर रहे हैं, उनमें भी हो सकती है। हाँ बिल्कुल, ये भी सही बात है। That is why option number C both one and two is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया रसल्स वाइपर के बारे में बताइए, दोनों स्टेटमेंट हैं, इनमें से कौन सा सही है। पहला, ये एक हाईली वेनोमस टेरिस्ट्रियल स्नेक है जो केवल सब सहारा अफ्रीका में पाया जाता है, ये गलत है दोस्तों। क्या केवल अफ्रीका में पाया जाता है? नहीं, अफ्रीका के अलावा भी कई सारे देश हैं, अफ्रीका में ही नहीं पाया जाता, उसके अलावा India, Sri Lanka, Bangladesh, Taiwan, Indonesia, China, यहाँ सभी जगह पर पाया जाता है। तो पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। दूसरा कि रसल वाइपर जो है इसको एज अ एंडेंजर्ड कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है आईयूसीएन के रेड लिस्ट में, तो दोस्तों ये भी गलत है। आईयूसीएन में एंडेंजर्ड नहीं, इसको कौन सी कैटेगरी में रखा गया है? इसको रखा गया है लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में, ठीक है। तो आपका option number D neither one nor two is the correct answer. तो दोस्तों ये था आज का हमारा सेशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी जानकारी आपको बेहतरीन तरीके से मिल चुकी होगी। तो वीडियोस डिवाइडेड हैं, अगेन वापस से पुराने ट्रैक पर आ चुके हैं, तो पाँच बजे उठने का हैबिट बनाइए, डेली बेसिस पे इन वीडियोस को अटेम्प्ट कीजिए, क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, बहुत रेलिवेंट तरीके से डिस्कशन होगा, आगे डिस्कशन और बेहतर होगा, जो आर्टिकल्स हैं उनको भी मैं आगे बहुत ज़्यादा बढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। कुछ और ओपिनियन बेस्ड टॉपिक्स भी इसमें इंक्लूड करने वाला हूँ जिससे आपकी और सहायता होगी, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।